सुप्रीम कोर्ट में अभी अपना फैसला सुनाया है मेरे खिलाफ कंटेम्ट केस में मुझे दोशी का किरार दिया है कंटेम्ट के लिए और एक रुपए का फाइन लगाया है और बोला है अगर मैं फाइन नहीं देता तो तीन महिने की जेल और तीन साल के लिए सुप्रीम कोर्ट से मुझे बार कर दिया जाएगा मैंने पहले ही बोला था कि मैं जो भी सुप्रीम कोर्ट मेरे खिलाफ सेंटेंस देगा मैं उसको खुशी-खुशी मान लूँगा of course subject to मेरी जो राइट है इसके खिलाफ अपीर करने की क्योंकि मैंने जो कहा है वो मुझे लगता है सुप्रीम कोर्ट में तो उसको बोल दिया कि ये content है मुझे लगता है कि वो हर नागरिक का सबसे एहम करता भी है सच बोलना जहां गलत हो रहा है उसके खिलाफ अपनी अवाज उठाना ये हर नागरिक का सबसे बड़ा करता भी है सो मैं ये fine दे दूँगा लेकिन जो मेरा right है इसके खिलाफ चाहे review फाइल करने का चाहे writ फाइल करने का दोनों सब्सक्राइब करने का वो सब मैं करूंगा और अगर और भी कोई punishment इंपोस किया होता वो भी मुझे मानने था अब्यस्ली सुप्रीम कोर्ट का प्रैसला सब को मानने होता है मेरे लिए सुप्रीम कोर्ट के प्रती बहुत गहरा रिस्पेक्ट रहा है शुरू से जब से मैं प्रैक्टिस करता रहा हूं अब मुझे करीब 37 साल हो गए और मैं यह मानता हूं कि सुप्रीम कोर्ट वो आखरी जगा है खास कर गरीब और कमजोर लोगों के लिए जो उनके पास आते हैं अपने हकों की रक्षा कराने के लिए और खास कर एक बहुत strong government जब उनके हक वाइलेट करती है उसके लिए जब आते हैं मेरे tweet कोई सुप्रीम कोर्ट या न्यायपालिका को चोट पहुंचाने के लिए नहीं करे गए थे लेकिन इसलिए करे गए थे कि मुझे लगा कि सुप्रीम कोर्ट हाल में जो उनका बहुत अच्छा record रहा है उसके थोड़ा सा हिसल गया यह इशू यह नहीं है कि मेरे बनाम सुप्रीम कोर्ट के जजों के या मेरे बनाम सुप्रीम कोर्ट के सुप्रीम कोर्ट को जीतना चाहिए सुप्रीम कोर्ट अगर स्ट्रॉंग होता है और स्वतंत्र होता है तो हर नागरिक इस देश का जीता है यह देश जीता है अगर सुप्रीम कोर्ट कमजोर होता है तो हर नाग्रिक के लिए हाज मैं अपना अपनी कृतग्यता और आभार प्रगट करता हूं इतने सारे लोग जो मेरे लिए मेरे सपोर्ट में मेरे संग सॉलिडारिटी में खड़े हो गए चाहे वो जज रहे हो पूर्व जज चाहे वकील रहे हो चाहे एक्टिविस रहे हो चाहे आम नाग्रिक रहे हैं इतने सारे लोग खड़े हो गए और इससे मुझे बहुत होसला मिलता है और बहुत उमीद की किरन जक्ति है कि देश में ये अभिव्यक्ति की आजादी को इससे मजबूती मिलेगी और नियाएपालिका की जवाब देही और नियाएपालिका में जो बदलाव की जरुत है इस कैंपेट को भी शक्ति मिलेगी सबसे बड़ी बात यह हुई है कि इस केस के कारण बहुत सारे लोग क्योंकि इन्हों ने इसको लोगों ने इसको एक freedom of speech का एक औजार समझा और हुट सारे लोग जो अभी हताश होकर बैठे हुए थे वो खड़े हो गए और जो इस देश में जो अन्याय हो रहा है उसके खिलाफ अपनी आवाज बुलंद करने लगे ये बहुत बड़ी बात है और मैं अपना अभार जो मेरी लीगल टीम थी जिसमें बहुत सारे लोगों ने काम किया मैं सब के प्रती अपना अभार यक्त करता हूं और खासकर जो हमारे सीनियर वकील थे राजीर दवन और दुश्यम दवे के प्रती और मुझे पूरी उमीद है कि सत्य की जय होगी और इ के प्रती एक